आपने गाज़े ठीक है काज़े बहुत मेरबन्य अपने अच्छा खाने के लाए हमें सुबह का टैम है च्छी पजने वाले और अभी तक हम लोग पहुंचे है कहां पर गोटकी की तरह पर वो जेखे हैं सामने गोटकी लिखा हुए अभी तक हम लोग गोटकी पहुंचे हैं और हालत कुछ ऐसे हो चेके और हमने फैसर यही लिया था कि यहां से आगे ही जाते कि कोई कार पर कोई सीन नहीं तरह वापसी जाने करते हैं तर भी लग रहा था इस हो यह से और लोग पिर आगे निकल गे ते ट्रेन पर चल पड़ी अभी भी हम लोग जोना मेंखे से पर अभी खानपूर पहुंचेंगे उसके बात देंगे उदर तो एक घंटे का टैम और भी रहता है तो अभी हम जा रहें बस तो ट्रेन पर बढ़ने के वास यही फैदा है कि जैसे यह आप देख सकते हैं कि कितना प्यारी जेगा देख अभी हम लोग पहुंचें फैनली खानपूर में जो कि खानपूर हमारा अपना इलाका है लेकिन हमें जाना अहमें वहां पर रहे और यह रहा हमारा अटपा और यह मैं यहां पर खणाओं तो भई अभी फिलाल हम पहुंचे हैं टाइम हो रहा है साड़े आठ नो बजने व शिवारो तुमने कॉल किये का कर चाड़े है नेना मुझ देखयो नेने के जाना क्रेंगे लेक वह पाइनके बैठा हूं है और इसाड़ें फिर भी वही पे भी रूखी हुए मा पापी जारी तलि चलो का कर चारू है वे आमजाना पनी ममासे बात करार में शीकारत्का रहे कि यह जो जारी ना यह थी उसकी तेल वाली गड़ थी और इस टेम हम रोप खड़े हों कहां पर फिरोजा पर कैसे और हम जा पनी ममा से लगा वे पातों का यह ट्रेन जो ना भी फिरोजा में आकर रुख गई है अभी जो नहीं हम बोरे मानूस ट्रेन हैं क्योंकि दस बच ग लेगी तो क्या करें यह देखें वही फिरोजा लिखा हुआ है इलाका तो अच्छे लेकिन अभी यहां पर रोक दिया तो हम तो पास गए नहीं पंचर हो गया वह यह यह तो अच्छी बात की अपने काथ पूर फिर इसके बाद आएगा है मलपूर तो बख चल रहे हैं इस बाहर के देखें कहीं रुकना जाहिए नहीं तो अभी देखते हैं में यहां सोतरने है यहां सोतरने है फैनली हमारे ट्रेन का स्टेशन आ चुका है और हम्जा रुक जो रुक जो वी क्या हुआ गर्मी है ना भई हम लोग अंदर ही थे और इतनी गरम हवाना इस हैड़ पर जाहिए और आम लोग बोलते हैं कि यह है यहां पर जैसे उत्रेना तो ओष उड़के के इतनी में लगते 45 डिग्री पर रहे है और यह पापी टिकर वापसी करा के चलते हैं कौन आ रहा है मामू आ रहे है मामू का चश्मा देखें माम्य का मैं चश्मा देख लिए वो नभ और हम्जा भी आ गया मामू को गहरा चुके और यह रहे हैं वह बैज उने से सोक ना से कचलाता है यह देखें वह दो चलो है से और चलो और यह देखें यह मामू चोटा माम नदीम है बड़े मां दीम है तर चोटा जो नहीं है यह इन फ्यूचर माम नदीम है अच्छा भी अभी जना असर का टाइम है मतलब इवनिंग का टाइम है और मैं अभी निकल रहा हूं बहर सुबह सिदर गर्मी बहुत ज्यादा है और हम्जा को लेके देने चीज तो अभी जाते हैं लेके आते हैं मुझे ज्यादा पता नही तो यह भी अच्छा है साफ सुत्र है लेकिन यहां पर प्लोट नहीं बने तो यह खाली पड़े हैं तो देखो नेना और वह सब आगए बहुत आप यह यह देखो यह भी एशक्रम ले और हम्जा भी इनके लिए लिए सब के लिए अब क्या होगा इनके पस तो हैं तो यह तो यह उनके पस बड़ी वाली है मेंगो बादे अब क्या होगा वो मैं तो यह तो तरफ देखें मोमण दिम का ना सैट-प लगावर सब सिलाइका जो कि वहाँ पर था और यहां पर मशीन रख दीए यहां पर ओर लाक है हैं यहां पर फैने यहां पर फैने उपर लाइटि हमारे घार पर आजा वहां पर फिर भी है यहां पर आए थे और रास्ता बंद यह जा रहे थे और रास्ता नहीं दूंगा मैं अभी हम क्या करें क्या हुआ है तुम्हारा दोस्ते है जो भी अच्छा है और नैना को छोड़ेंगे इधर शानी वालों का घार यहां मेरी नानी के अबू का घार यह सामने वाला है और यहां पर ऐसे कुछ और जो खतम शरीफ हो रहा है न वह रहे मस्जिद में तो हम लोग मस्जी में और यहां पजना जॉलिम डॉग खड़ा हुए वह वह पर इस जारें सामने के चोड़ सी मस्जीद है तो यहीं पर मिक्ता से खतम होगा और यह कुछ गाउंगे स्टैप्स है लेकिं माशला कितने अच्छा गाउं में एक साथगी होती है बंदग सकून मिलता है ना कोई तरना कुछ है सब कुछ आसानी है तो बस हम यहां पर जना अपना इफ्तार दुआ करके चले जाएगे यहां से निकलने लगे थे वह सामने सब को जबी चल रहे हमने इस तारी कर ली और साइज बोड़ा भी बाइक मैं चल रहा रहा रास्ते में कुट्ते अभी भी गिरने यहां पर रोड़े ना बिल्कुल ही ऐसी है यह देखें अंधेर आसे में लैट भी नहीं है यहां पर तो ऐसे दिख रहा है सब कुछ तो कुछ भी नहीं समा जाती तो कैसे चलाएंगे तो इसलिए बोलते तुम ही जलाओ अला मेरे कांड़े बंदूख रखेगा यह अब य पाई बृट हम इसके पाई शकशान है तर दिखे इसको चोटा अचयों के अचा हमें बचाओ यार मम हमें बचाओ जार फी को बचाओ अध़ देखो चोटा साहँ पर जो गेर जो यह इसन नहीं किया है ना वो देखने वाला चकरी खुल के जा रही थी ती उसक्ताइब तो बचाव मम इससे तो आगे जाओ पागर इतने बड़े इंसान हो अच्छा भी यह तो कुटे का में भूंगना भूंगता रहेगा और इस तरह आप जना सारी काउज काउज मीन बक्री गाएं और क्या बलते बक्री है इधर भी बक्री है और एक छोटा सा मिमना खड़ा हु और इधर तो वह तो इधर तो अभई कैसे हुँ यह तो नहां के खड़ा हुझ तरह नहीं लग रहे इसको शयद्धिजा नहीं लग रहे है तो इस्वह में धंकिया दे रहे समस्टाइब यहां से निकलते और ये जो है ना मेरे ननी के जना हमवंब बड़े बढ़े छोटे यह चोटे में नाइन से चोटे भाई है उनके में नानी मेरी के चोटे भाई है तो बस हम्जा को मिल रहे हैं और इनका घर भी पास में तो अभी हम बस यहां से निकलने लगे थे हम्जा चलो सलाम करो चलो चलो आज अपिर चले चले ठीक है मुझा तो अब यहां पर हम इनको मिलके अभी हम अपने गाज़े ठीक है काई बहुत अपने अचा खाने के लए हमें ठीक है ओके लाव एक शेक नने बड़े मंगाए ते वह खतम कर दिये और यहां पर देखिए हाँ जो भी अतना अपनी गल्फ्रेंड और पने नाम यह आप लिकित रहता है एक लफज आची नहीं तुम भी लिखे यह यह देखो इसने पना जरू चाहँ अच्छा खाल लिया APSED बाय चुछ अच्छा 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 ने नहीं को रहता है नंच्छा तर अच्छा अच्छा बड़ी लग आपने देखाया ओं में देखा सुगा उनमीद का आच्छा लगा होगा और आज भूट थेखिए हुए क्योंकि सुबह सफर कर गए फिर नीन नी आई हम्दा सोगिया तो मैंने सोया मुझे भी तक नीन नीन है तो चक्रा रह रहा है यह पर शाड़े आठ नो का टैम हो रहा है और नीद आना शुद हो गी है तो जल्दी सोचेंगे वहां कराची में दो तीन फजी तक टागत रहते मेरी वाइफ मुझे नराज होगी कि जोसने मुझे रास्ते में रोक ता कि आप नहीं जाओ वापसी आजाओं तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है क्योंकि हम जब उतरने लगे ना ट्रेन चल पड़ी तो सामान उस टाम अंदर था मैं नैना भी अंदर बैड़ी तो हम फिर वापस आगे तो फिर जब आ गया है तो मैं बोला भी रास्ता के लियर आप चले जाएं तो इस वह से उसको समय नहीं आई वह अभी ना मुझे बात कर रही है ना मेरा फून ठार रही है कोई क्या कर सेंते हैं हर किसी की अपनी हर किसी के नखरी हैं बई तो कोई बात नहीं चलते हैं आप सब्सक्राइब करें तो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर को सब्सक्राइब करें अलाफीस